आज मैं एक रोमांस ड्रामा मूवी लाया हूँ जिसका नाम है सिनिस्टर सड़क्शन इस मूवी की शुरुआत में हमें माक नाम का एक आदमी को दिखाया जाता है वो जॉगिंग कर रहा है लेकिन तभी एक आदमी वहां आता है और चाकू से उसके उपर हमला करके उसे मार देता है इसके बाद हमें माक की पतनी शेरोन को दिखाया जाता है और वो पती की मौट से बहुत दुखी है और शेरोन भी बहुत खराब स्थिती से अपनी जिंदगी गुजर रही है हाल ही में उसने अपने पती को खो दिया है तब सभी को उनके पुरानी अफैर के बारे में पता चला रहा है और इसलिए उनका रियल एस्टेट बिजनस भी कुछ खास नहीं कर पा रही है अगले दिन शेरोन जल्दी ही जाग जाती है और वो जाकर अपने बेटे एंथनी को उठाती है क्योंकि ये आज उनका स्कूल है लेकिन एंथनी को स्कूल जाना इतना इंटरस्ट नहीं है और ये देखकर शेरोन उससे पूछती है, क्या कोई आपको स्कूल में धंकाता है, तो एंथनी इससे इंकार करते हैं, और अब तैयार होकर स्कूल जाता है, इसके बाद डिटेक्टिव बांज शेरोन से मिलने आता है, और बांज एक डिटेक्टिव है, और प्रेजेंट में शेरोन के पती की हत्या के मामले पर काम कर रहा है। और वो इस मामले पर अपडेट देने के लिए शेरोन से मिलने आया है। बांज और शेरोन दोनों बचपन से दोस्त हैं और बांज बचपन से ही शेरोन को पसंद करते हैं। लेकिन अब तक शेरोन ने उन्हें मौका नहीं दिया है। इधर स्कूल पे ब्रेंट नाम के एक लड़का ने आंथनी को राग करता है। नी इंड स्कूल तब वहाँ एक और लड़का आता है, इनका नाम है डिलन। इसको देखते ही ब्रेंट वहाँ से चले जाता है। फिर डिलन ने एंथनी को स्कूल के मैदान में फुटबॉल खेलने के लिए ले जाता है। और वहाँ ब्रेंट भी होता है। फिर ब्रेंट ने एंथनी को चोड पहुँचाने के लिए रूल्स को तोड़ कर खेलता है। तब उनको वहाँ से रिस्टिकेट करते हैं। और डिलन ने भी खेल के मैदान में एंथनी की बहुत मदद करता है। और फिर जब दोनों डेसिंग रूम में होते हैं, तो एंथनी डिलन से पूछता है। आप मेरी इतनी मदद क्यों कर रहे हैं। तो इस पर डिलन कहते हैं कि मुझे पता है, कि आपने हाल ही में अपने पिताजी को खोया है, और मेरे पिताजी ने भी दो साल पहले आत्महत्या कर ली थी। और मुझे पता है, एक पिता को खोना कैसा होता है। और इसलिए मैं आपकी मदद कर रहा हूँ। और इसके बाद जब एंथनी अपना लॉकर खोलता है तो उसके कपड़े नहीं होते और फिर जाकर टॉयलेट में चेक करता है तब उसका कपड़े वहन पर होते हैं दरसल ये काम ब्रेंट नाम के उस बुली बॉय ने किया था बाद में एंथनी ने डिलन के साथ घर जाता है और साड़ी कहानी उसकी मा को बताता है और ये सुनकर उसकी मा भी खुश होती है और बटी है कि आज एक पार्टी है क्योंकि अब एंथनी भी डिप्रेशन से बाहर आकर सोशलाइजिंग कर रहा है और उस रात एंथनी के घर में एक पार्टी है इसलिए डिलन भी आया है औ और दोनों एक दूसरे से बात करते हैं. तब डायलन ने शेरौन को अपने पिता की मृत्यू के बारे में बताता है. और फिर शेरौन भी अपनी वेल्थ के बारे में बात करती है. फिर कुछ दिनों बाद डिलन शेरौन की एक प्रापटी देखने चाहते हैं और बाद में वो पूरे घर को देखता है कुछ दिनों बाद Anthony football practice में brain से बहतर खेलता है तब ये देखकर brain को गुसा आ जाता है और बाद वो सीधा Anthony की locker के पास जाता है और Anthony की कपड़े को फिर से toilet में डालने के लिए लेकिन इस बार locker बंध है और तब डिलन भी वही होता है और डिलन को Anthony के locker के पास देखकर उसे धमकी भी देता है लेकिन डिलन को धमकाना और राग करना उनके बसके नहीं है बाद में इधर घर में शेरोन को उसके पुरानी affair वाले आदमी से एक mail मिलता है और इससे पहले भी ऐसे mail आ चुके हैं लेकिन उसने डिटेक्टिव बांस को इसके बारे में अभी तक नहीं बताया है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसे बांस के साथ अपने affair पर चर्चा करनी चाहिए क्योंकि ये उसके लिए बहुत अजीब लगती थी जब शेरोन अपनी सेकरेटरी केटी को इस mail के बारे में बताती है तो केटी भी वो सलाह देती है कि उसे बांस से इसके बारे में बात करनी चाहिए लेकिन शेरोन फिर भी बहाना बनाती है और वो बाद में उसे कुछ नहीं बताती है बात डिलन ने स्कूल में एंथनी को मोटिवेट करता है और वो उसे मेगन को डेट पर ले जाने के लिए कहता है फिर एंथनी ने मेगन से डेट पर आने के लिए कहता है और वो सहमत देते हैं और उसी रात एंथनी डिलन की कार लेता है और मेगन के साथ डेट पर जाता है और इसलिए डिलन एंथनी के घर में रहना होता है अब डिलन और शेरोन घर पर अकेले हैं फिर दोनों एक दूसरे की जिंदगी में हो रहे दुखों पर बाते करते हैं इधर डिलन ने शेरोन को म घर में नहा रही होती है, फिर डिलन बाथरूम में आता है, और वो अपने कपड़े उतार कर उससे जुर जाता है, तब शेरोन इसे देखती है, लेकिन वो उसे मना नहीं कर सकती, और फिर यहीं से उनका अफ़र शुरू हो जाता है, थोड़ी देर बाद एंथनी अपनी को मिल रही थी, वो कोई और नहीं बलकि डिलन उसे भेज रहा था, अर्थात, अब तक जो कुछ भी हो रहा था, ये कोई कोई कोइंसिदेंस नहीं था, और इसी कारण के वजह से, वो अंथनी से दोस्ती किया था, कुछ दिनों बाद, स्कूल में, ब्रेंट ने अंथनी की प्रेंड मेगन का सामना करता है, और बताता है कि डिलन में कुछ गरबर है, और वो हमसे कुछ चुपा रहा है, लेकिन मेगन को उसकी बातों पर विश्वास नहीं है, तब ब्रेंट उसे बताता है, आप चाहें तो ऑफिस जा सकते हैं, और डिलन की फाइल देख सकते हैं, और मैं सभी को बताऊंगा और यह सुनकर डिलन परिशान हो जाता है लेकिन ब्रेंट को उसकी सच्चाई के बारे में कुछ भी पता नहीं था और इसलिए वो एक प्लान बनाता है और एंथनी से मिलता है और उसे बताता है कि तुम मुझसे जूट नहीं बोलोगे तब डिलन इधर डिटेक्टिव बांज भी स्कूल आता है क्योंकि यह एक गंभीर मामला था और वो शेरोन को सब कुछ बताता है और शेरोन भी स्कूल आती है जब बांज द्वारा पूछे जाने पर डिलन कहते हैं उस ब्रेंट ने मुझे मारा है और ब्रेंट एंथनी को भी उसी च लाफ है इसलिए ब्रेंट को स्कूल से सस्पैन कर दिया गया है फिर शेरोन एंथनी के साथ घर आती है और उसे बताती है कि तुमने मुझे कभी क्यों नहीं बताया कि कोई तुम्हें स्कूल में धंकाता है और दोनों इस बात को लेकर जगड़ा करते हैं दरसल एंथनी ने शेरोन को देखा था जिसने मार्क की किताबे फार दी थी और उसे लगने लगा था कि शेरोन को मार्क की किताबे कभी पसंद नहीं थी इसके बाद शेरोन को पता चल जाता है वो एंथनी अपने पिछले अफय के बारे में भी जानता है फिर एंथनी गुसे में वहां से नि किस कर रहे होते हैं तब किसी ने दोनों की वीडियो क्लिप बनाते हैं स्कूल में अगले दिन मेगन एंथनी से मिलती है और उसे उस वीडियो को दिखाती है यानि मेगन ने बीती रात उस वीडियो को रिकॉर्ड करती थी दरसल मेगन को डिलन की सच्चाई के बारे में पता चल गई थी और जब उसने डिलन को इसके बारे में पूछी थी तो डिलन ने मेगन को उसी जगा मिलने के लिए बुलाया था जहां वो शेरोन को किस कर रहा था और फिर मेगन ने अपना विडियो बनाया फिर मेगन ने एंथनी को बताती है वो डिलन हम सभी से जूट बोल रह यहां तक उनका नाम भी असल में डिलन नहीं है और उन्होंने तीन साल पहले अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है और उसने जान बूज कर मुझे उस जगह बुलाया था ताकि मैं उसका और शेरोन किसिंग का विडियो रिकॉर्ड कर सके यह सब जानते हुए एंथनी ने मना नहीं कर पा रहा था और कहता है कि यह मेरी मां का दूसरा मामला है तब मेगन उससे उस घटना के बारे में पूछती है जिसमें ब्रेन के चाको से डिलन पर हमला हुआ था और उस दिन एंथनी ने जूट बोला था इसलिए वो मेगन का बाते सुनकर तुरंत वहां से चला ज जाता है कुछ समय बाद डिलन मेगन से मिलता है और वो उसकी फोन को छीन लेता है और वो उस वीडियो को अपने फोन में ले लेता है जब मेगन वहां से जा रही होती है तब डिलन भी उसके पीछे दौरता है और थोड़ी देर बाद शेरोन को पता चल जाता है कि कि किसी उनका और डिलन के किसका वीडियो को सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया है और यह देखकर वो टेंशन में आ जाती है तब आता है डिटेक्टिव बांज और वो शेरोन को बताता है कि मुझे अब मार्क की हत्या के मामले से निकाल दिया गया है क्योंकि मामला आगे नहीं मेसेज आता है और वो उसे डिलन के घर आने के लिए कहती है जब एंथनी वहां जाता है तब उसके घर में कोई नहीं मिल रहा है तब डिलन उस पर पीछे से हमला करता है और वो बेहोश हो जाता है यहां हमें पता चलता है कि डिलन ने मेगन के फोन से एंथनी को मेसेज किय और फिर से उसकी मोबाइल से शेरोन को भी मेज़ भीजता है कि आज एंथनी मेरे घर में रहेगा। इसके बाद शेरोन को रात में उसके पिछले अफय का मेल आता है, जो शेरोन को अपने घर पर मिलने के लिए एन्वाइट करता है। मेगन जाने से पहले डिटेक्टिव बांस को इसके बारे में बताती है। दरसल डिलन ये मेल शेरोन को भी भेज रहा था। इसके बाद शेरोन उस घर के अंदर जाती है। और वहाँ वो डिलन को देखती है। और यहाँ डिलन उसे पूरा सच बताता है। दरसल शेरोन का पहले जिसके साथ अफय चल रहा था, वो कोई और नहीं, बलकि डिलन के पिता थे, और जब इस संबंद के बारे में सभी को पता चला, तब डिलन के पिता ने आत्महत्या कर ली और डिलन शेरोन को दोशी महसूस करता है, और इसलिए वो शेरोन से बदला लेन चाहता है, और इसके बाद डिलन भी यही कहते हैं, कि उसने आपका पती माक की हत्या की थी, और फिर वो शेरोन को एक चाकू देता है, और उसे आत्महत्या करने के लिए कहता है, और उसे धमकी देता है कि मेरे पास एंथनी है, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, तो मैं एंथ इक्टिव बांज भी वहां आ जाता है, और फिर शेरोन बांज को पूरा सच बताती है, तब बांज अंदर जाता है और डिलन की तलाश करता है, लेकिन डिलन वहां से चला गया था, फिर शेरोन अपने बेटे को बचाने के लिए बांज के साथ डिलन के घर जाती है, दूस के लिए उसके घर के सामने जब वो जंगल के अंदर जाते हैं तब बांस पीछे चूच जाता है और तभी डिलन वहां आता है और बांस पर चाकू से हमला करता है घायल होने के कारण बांस भी वहीं बेहोश हो जाता है इसके बाद डिलन बांस की बंदूक ले लेता है तभी एंथनी वहां आता है और वो डिलन को समझाने की कोशिश करता है तभी मेगन उस पर पीछे से हमला करती है और शेरोन फिर से बंदूक उठाती है और वो डिलन को बंदूक से मार कर बेहोश कर देती है फिर वो डिलन को मारने वाली थी तभी एंथनी उसे रोकता है और फिर हम अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो पूरी फिल्म देखें और अगर आप ऐसी और भी विडियो देखना चाहते है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें